हलो एंड वल्कम, आइम रिया पंटीर, अ हेल्थ कंसल्टेंट एड विदास के और आम तोर पर गर्दन में होने वाले दर्द को लोग नजर अंदास कर देते हैं लेकिन आपको बता दे कि कई बार ये आपके स्वास्त के लिए हानिकारक हो सकती है ये समस्या किसी भी उम्र में हो सकती है खराब लाइफस्ट्राइल में लोग ओफिस या घर पर ही कुर्सी पर गलट हंसे काफी समय तक बैठे रहते हैं जुपकर काम करना इन सब के कारण ये समस्या उत्पन्य हो सकती है अगर आप भी इन समस्याओं का सामना कर रहे हैं, तो समझ लें कि आप सर्वाईकल के शिकार हो गए हैं सर्वाईकल स्पाइन यानि गर्दन के हिस्से वाली रीड की हड़ी के जोड़ो of और डिस्क में समस्या होने से सर्वाईकल पेंट की समस्या हो सकती है इसकी शुरुवात गर्दन से नीचे कड़ापन वे दर्द से होती है धीरे-धीरे ये दर्द और अकडन कंधों रीड की हड़ी से होते हुए हाथों तक पहुच जाता है कई बार सर में दर्द और चक्कर की भी समस्या होती है इस तरह की समस्या को गंवीरता से लेना चाहिए डॉक्टर के अनुसार अगर सर्वाइकल पेन का दर्द केवल गर्दन में ही नहीं बलकि धीरे-धीरे शरीर के दूसरे हिस्तों में भी फैल जाता है इसलिए जरूरी है कि समय रहते हुए समस्या से छुटकारा पालिया जाए सर्वाइकल से फीडित लोगों की मदद के लिए विदास के और लेकर आया है हर्बल कंपोजिशन से तयार मेडिसन और्थोकेर, और्थोमालिश और सर्वदर्दनाशक और्थोकेर में अश्वगंदा, शालकी, गुगलू, सौथ, आदी जड़ी बूटिया शामिल है ये जड़ी बूटिया दर्द निवारक के रूप में काम करती है और इसमें एंटी इंफ्लमेटरी गुड़ है जो सर्वाइकल के इलाज में मदद करते है पोजन के बाद गुंगुने पानी के साथ और्थोकेर दिन में दो बार लेना है सर्वदर्दनाशक जोड़ों की दर्द को कम करने और गर्दन के जोड़ों को राहत देरे में मदद करता है सर्वदर्दनाशक की एक गोली रोज लेनी है और्थो मालिश तेल गर्दन में अकड़न और सुत्रतार को कम करने में मदद करती है और्थो मालिश तेल से दिन में दो बार मालिश करें तो अगर आप सर्वाइकल की समस्य से जूम रहे हैं तो अभी हमसे संपर करें और हमारे स्वास्त विश्य शग्य से निश्वल्ख परामर्श पराप्त करें।